मंडी पुलिस के द्वारा मंडी जिला में यातायाग बिवस्ता को सुचारू बनाने के उदेशे और सड़क दुरगटनाओं में कमी लाने के उदेशे से जिला भर में दो पहिया बाहन चालकों के लिए दवल हेलमेट पहनना अनिबारे कर दिया है ताकि दुरगटना की स्थ और सड़क दुरगटनाओं में कमी लाने के उदेशे से जिला भर में दो पहिया बाहन चालकों के लिए डवल हेलमेट पहनना अनिबारे कर दिया है ताकि दुरगटना की स्थिति में दो पहिया बाहन चालक और पीछे बैटे ब्यक्ति को ज्यादा शारीरिक नुक्सान ना कर दिया है और इस नियम को प्रभावी डंग से लागू किया जा रहा है उन्होंने कहा कि इस नियम को लागू करने से पूर्ब एक सब्ता तक जागरुकता अभ्यान चलाए गया जिसमें लागू किये गए इस नियम के बारे में लोगों को जागरुक किया और इस नियम के पूरे जिला भर में डबल हैलमेट ना पहनने बाले लोगों के अभी तक 800 चलान काटे जा चुके हैं। उन्होंने लोगों से आवान किया कि बेयातायात के नियमों का पालन करें ताकि बे खुद और दूसरों को भी सुरक्षित रख सकें। कुछ करते करते गाड़ी चलाना इन सब को इन सब से दूर रहें और यदि को ऐसा करते हुए पाया जाएगा तो उसका जो है लाइसेंस भी रद करवाया जाएगा। बही मंडी शहर के स्थानी लोगों ने भी अपनी प्रतिक्रिया ब्रेक्ट करते हुए कहा कि दो पहिया बाहन चालकों के लिए डबल हेलमेट जो नियम लागू किया गया है ये एक सराहने कदम है और सबे लोगों को इस नियम का पालन करना चाहिए। अभी जो डबल हेलमेट जो पहनने के लिए कानून बना हुआ है बड़ा अच्छा कानून है इससे जो है चलाने वाली भी शुरक्षित रहेगा और जो पीछे बैठे वाला वो भी शुरक्षित रहेगा उसकी जान को पोई खतानी होगा और बचा होगा। बाकी उन्डी शहर में भी अभी लाभू हो गया है। अभी सरकार ने जो नियम लाभ दिया है डबल एंपन के लिए वो काफी अच्छा की जितना है सरकार कार काफी लोग इसको फॉल भी दर रहे हैं और अच्छा की जाना अच्छा होना भी चाहिए। और रहते तो मतलब ठीक ही है। सीजन पर से मतलब जल्दी है मतलब जल्दी तबी है। कार कर में एक बार फिर्वकत चला है चोड़ से बेक काई मिलते हैं ब्रेक के बाद।